नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज के हमारे Current Affairs के 22 अक्टूबर 2021 के Current Affairs में। तो चलिए पहला क्वेश्चन है, हर वयस्क को कोरोना की दोनों डोज लेने वाला पहला देश, देश, पहला देश का पहला जिला कौन सा बन गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, बी आपका करेक्ट है। यहाँ पर किन्नौर, जो कि हिमाचल प्रदेश का एक डिस्ट्रिक्ट है, ये कोरोना हर वयस्क को यहाँ पर दोनों डोज जो है कोरोना की वो यहाँ पर दी जा चुकी हैं। हिमाचल प्रदेश का किन्नौर जिला देश का ऐसा जिला पहला जिला बन गया है जहाँ पर 100% योग्य आबादी को कोरोना का टीका लगाया जा चुका है। हिमाचल प्रदेश ने राज्यों की 100% आबादी 18 प्लस का टीकाकरण करवा लिया गया है अभी तक। अगला क्वेश्चन है, वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2021 में भारत का क्या स्थान है? स्थान क्या है? तो इसका जो सही आंसर होगा ये होगा बी, इकहत्तरवां जो स्थान है वो आप लोगों को देखने को मिलेगा। दुनिया का एक सौ तेरहवां देश, एक सौ तेरह देशों के वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2021 में भारत इकहत्तरवें स्थान पर है। इस सूचकांक में भारत का स्कोर 57.2 रहा। इस सूचकांक में पाकिस्तान पिचहत्तरवें, श्रीलंका सतहत्तरवें और नेपाल यहाँ पर 79वें स्थान पर रहा। बांग्लादेश के स्थान जो है यहाँ पर यह है चौवनवें स्थान पर। भारत के पड़ोसी देशों में चीन 34वें स्थान पर रहा, सबसे बेहतर स्थिति यहाँ पर रही। और इसमें 113 की सूची में खाद्य समर्थन, उपलब्धता, गुणवत्ता और सुरक्षा, प्रकृति संसाधनों और लचीलेपन के मुद्दे पर विचार करता है। टॉप 3 कंट्री है आयरलैंड, ऑस्ट्रिया और यहाँ पर ब्रिटेन। संस्करण है इसका 10वां 2021 का, जारी करता है इकोनॉमिस्ट इम्पैक्ट लंदन। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय शेफ दिवस इंटरनेशनल शेफ डे 2021 ये कब मनाया गया? तो ये मनाया गया है 20 अक्टूबर को। अंतर्राष्ट्रीय शेफ दिवस हर साल 20 अक्टूबर को मनाया जाता है। इस बार किसकी थीम है? भविष्य के लिए स्वस्थ भोजन, healthy food for the future. अगला क्वेश्चन है, ब्रिटेन के ब्रेकन में आयोजित कैरेबियन पेट्रोल अभ्यास प्रतियोगिता 2021 में भारतीय सेना ने कौन सा पदक जीता है? तो ये जीता है ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है, गोल्ड मेडल। भारतीय वायु, यहाँ पर भारतीय सेना जो है इंडियन आर्मी, इसकी स्थापना 1 अप्रैल अठारह सौ पचानवे में हुई है। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। थल सेना अध्यक्ष हैं जनरल मनोज मुकुंद नरवणे और थल सेना के उप प्रमुख है चंडी प्रसाद मोहंती। थल सेना जो भारतीय थल सेना जो दिवस है ये हम 15 जनवरी को हम यहाँ पर मनाते हैं। Actually I met them, I meet them a मेमोयर जो है यहाँ पर ये बुक अभी रिलीज हुई है, इसके लेखक कौन है? इसके लेखक हैं गुलजार। गुलजार कवि, गीतकार और निर्देशक के रूप में आप इन्हें जानते हैं। केंद्रीय मंत्री, केंद्रीय मंत्री हैं यहाँ पर सर्बानंद सोनोवाल ने कहा आयुर्वेदिक पौधों के लिए समर्पित वन आयुष वन का उद्घाटन किया। इसका जो सही आंसर होगा ये होगा सी आपका करेक्ट है, गांधीधाम गुजरात में। केंद्रीय मंत्री हैं यहाँ पर सर्बानंद सोनोवाल। इन्होंने गुजरात के गांधीधाम शहर में आयुर्वेद पौधों के लिए समर्पित वन आयुष वन का उद्घाटन किया है। आयुष वन आयुर्वेदिक पौधों के लिए समर्पित वन है। हरित क्षेत्र में आवंटित 30 एकड़ की भूमि में आयुष वन की स्थापना की गई है, जहां शहरी क्षेत्रों में हरियाली में सुधार और कच्छ क्षेत्रों में वृक्षों के घनत्व को बढ़ने के लिए यहाँ पर वृक्षारोपण किया जा रहा है। सर्बानंद सोनोवाल हमारे देश के केंद्रीय आयुष मंत्री भी हैं। भारत और किस देश के बीच में पहले समुद्री वार्ता का आयोजन हुआ? राइट आंसर है बी ब्रिटेन। भारत और ब्रिटेन के बीच पहले समुद्री वार्ता का आयोजन डिजिटल प्रारूप में हुआ। इस दौरान हिंद प्रशांत और समुद्री क्षेत्रों के सहयोग पर चर्चा हुई। इस वार्ता में भारत और ब्रिटेन के बीच में पहले समुद्री वार्ता का आयोजन भारत और ब्रिटेन रोड मैप 2030 के अनुसार हुआ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन के बीच इस वर्ष की शुरुआत में दोनों पक्षों ने खुले, स्वतंत्र, समग्र और एवं नियम आधारित हिंदी प्रशांत क्षेत्रों पर अपनी सहमति जताई थी। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, चार्लविल राष्ट्रीय प्रतियोगिता किसने जीती है? तो ये जीती है ए भवानी देवी ने। पहली भारतीय फ्रेशर के रूप में ओलंपिक में प्रतिस्पर्धा कर टोक्यो के इतिहास रचने वाली भावना देवी ने व्यक्तिगत महिला सेबर इवेंट में फ्रांस में चार्लविल राष्ट्रीय प्रतियोगिता जीत ली है। भवानी देवी तमिलनाडु की रहने वाली हैं। आईपीएल 2021 में विजेता टीम को कितने करोड़ रुपए मिले हैं? 20 करोड़ रुपए। ये करेक्ट है। आईपीएल 2021 में Olympic champion Chennai Super Kings को 20 करोड़ रुपए प्राइज मनी यहाँ पर दी गई है। और जो उप विजेता टीम है 12.50 करोड़ रुपए मिले इन्हें, और ये कोलकाता नाइट राइडर्स है। विश्व, विश्व ऑस्टियोपोरोसिस दिवस 2021 ये कब मनाया गया? ये मनाया गया है 20 अक्टूबर को। और यहाँ पर इस बार की थीम है हड्डियों की ताकत की सेवा, सर्व अप बोन्स स्ट्रॉन्ग स्ट्रेंथ। तो यहाँ पर ये आप लोगों का सेशन था। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा।